सभी विद्यार्थियों का हमारे YouTube channel physics by TC Chauhan sir में स्वागत है। आज हम सदिशों के व्यकलन या सदिशों की बाकी या सदिशों का माइनस करना, इसके बारे में अध्ययन करेंगे, जिसमें हम दो सदिशों का व्यकलन पढ़ेंगे। इसके लिए हम कुछ नियमों का अध्ययन करेंगे, जिस नियमों के अंतर्गत हम पहले जो उत्तर निकाल चुके हैं, रिजल्ट निकाल चुके हैं, उसी का उपयोग करेंगे जो त्रिभुज नियम के सहायता से हमने प्राप्त किया था। इस व्यकलन का उपयोग हम विभिन्न स्थितियों में करेंगे, किस प्रकार से हम व्यकलन का परिमाण निकालते हैं तथा व्यकलन का कोण ज्ञात करते हैं, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो आइए हम सदिशों के व्यकलन की चर्चा करते हैं। तो विद्यार्थियों, अब हम सदिशों के व्यकलन या सदिशों की बाकी के बारे में बात करते हैं। मान लिया एक हमारे पास सदिश P सदिश है। पहले जब योग करते थे तो यहां हम Q सदिश कहते थे। जब हम बाकी करेंगे तो एक सदिश माइनस होगा, व्यकलन करेंगे तो एक माइनस होगा। तो क्यों ना हम इस सदिश को जो पहले थीटा कोण पे था उसको हम 180 डिग्री से घुमा दें ताकि ये विपरीत सदिश हो जाए, तो ये माइनस क्यू वेक्टर हो जाएगा। तो ये जो कोण होगा 180 माइनस थीटा हो जाएगा, क्योंकि ये पहले थीटा था और पूरा 180 से घुमाया तो पीछे कोण 180 माइनस थीटा हो गया। इस कोण का उपयोग हम वहां करेंगे जहां सदिशों के योग में किया करते थे, तो उसमें परिमाण में यूज करने पर आपको इसका परिमाण प्राप्त हो जाएगा, जहां थीटा की जगह हम 180 माइनस थीटा रख देंगे। यहां पर यह परिमाण आर डैश है, ये कोण अल्फा डैश है। अब हम इसकी चर्चा करते हैं, इसके बारे में बात करते हैं, किस प्रकार से हमें इस परिमाण आर डैश को ज्ञात करना है, किस प्रकार अल्फा डैश को ज्ञात करना है। इसमें आपको पहले का रिजल्ट थोड़ा याद रखना पड़ेगा जो हमने सदिशों के योग में आपको बताया था। सदिशों के योग में जो हमने परिणामी ज्ञात किया था वो उसी का उपयोग करते हुए हम आर डैश कुछ ऐसे निकालेंगे। R dash is equal to P square plus Q square plus two P Q. वहां कॉस थीटा था, यहां थीटा की जगह ये कोण आ जाएगा 180 माइनस थीटा। इस प्रकार से ये आर डैश प्राप्त हो जाएगा। अब आप जरा देखिए, 180 माइनस थीटा कॉस में माइनस कॉस थीटा हो जाएगा, तो P square plus Q square minus two P Q cos theta, इस प्रकार से इसका परिणामी प्राप्त हो जाएगा। अब कोण की बात करें तो कोण tan alpha dash is equal to क्या होगा?
कोण ज्ञात करने के लिए हम उसी सूत्र का यूज करते हैं जो सदिशों के योग में हमने किया था। वो जो सूत्र था वो था q sin theta. अब थीटा की जगह यहां 180 माइनस थीटा हो जाएगा upon p plus q cos theta था, उसके स्थान पर भी 180 माइनस थीटा हो जाएगा। तो इसमें फिर tan alpha dash is equal to, ध्यान दीजिएगा साइन 180 माइनस थीटा साइन थीटा ही होता है, तो ये तो q sin theta ही होगा, लेकिन यहां पर p minus q cos theta हो जाएगा। इस प्रकार से अल्फा डैश का मान tan inverse q sine theta upon p minus q cos theta प्राप्त हो जाएगा। इस तरह से हम अल्फा डैश का मान ज्ञात कर सकते हैं। परिणामी आर डैश और अल्फा डैश इस प्रकार से हमें दो सूत्र हमें प्राप्त हुए। अब हम इसका अनुप्रयोग करेंगे प्रश्नों के अंदर, किस प्रकार से प्रश्न में ये काम आएंगे, कैसे काम आएंगे उसके अंदर देखते हैं। एक प्रश्न लेते हैं, माना A vector plus B vector का परिमाण बराबर A vector minus B vector का परिमाण, ये परिमाण दिया हुआ है। हमें इस परिमाण के मदद से ए और बी में कोण ज्ञात करना है। तो ए तथा बी के मध्य का कोण ज्ञात करो। अब विद्यार्थियों किस प्रकार से ज्ञात किया जाए, तो इसमें सदिश योग और सदिश व्यकलन दोनों क्लियर हो जाएंगे, एकदम क्लियर हो जाएंगे। आप ध्यान दीजिए, बहुत आसान है। हल देखिए, सॉल्यूशन, हल A vector plus B vector का परिमाण बराबर A vector minus B vector का परिमाण। अब इसको आगे बढ़ाते हैं तो इसका परिमाण होगा under root A square plus B square plus two A B cos theta. इसका होगा under root square root A square plus B square minus two A B cos theta. अब दोनों तरफ हम वर्ग करते हैं, वर्ग करेंगे तो क्या होगा, A square plus B square plus two A B cos theta, और यहां पर भी A square plus B square minus two A B cos theta. A square A square cut जाएगा, बी स्क्वायर बी स्क्वायर कट जाएगा। ये उधर भेज दिया जाए तो चार ए बी कॉस थीटा बराबर जीरो, उधर कुछ भी नहीं बचा क्योंकि इसको इधर ले आए। अब चार ए बी को अगर भाग देंगे तो कॉस थीटा बराबर जीरो बटा चार ए बी, तो इसमें थीटा कितना आएगा, तो जीरो बटा समथिंग जीरो होता है और कॉस में जीरो होता है कॉस नब्बे, कॉस नाइन्टी डिग्री, तो थीटा बराबर हो गया नब्बे डिग्री। अर्थात ए वेक्टर तथा बी वेक्टर के मध्य कोण 90 डिग्री होगा। इस प्रकार से हम परिमाण ज्ञात कर सकते हैं, रिजल्ट ज्ञात कर सकते हैं। ये सदिशों के व्यकलन और उसके अनुप्रयोग के बारे में मैंने आपको बताया। तो ये हमने सदिशों का व्यकलन पढ़ा, इसमें हमने परिणामी ज्ञात किया तथा इसके अंदर हमने परिणामी के साथ किसी एक सदिश का कोण ज्ञात किया। मुझे उम्मीद है ये सेशन आपके लिए बड़ा उपयोगी सिद्ध हुआ होगा। आप हमारे YouTube चैनल को शेयर करें, लाइक करें तथा सब्सक्राइब करें। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।